Hi everyone, आज हम लोग बात करेंगे legal advisor के job के बारे में Legal advisor का काम एक law firm में होता है जहां पे आप काम करेंगे part of a legal team का और जिसमें आपका काम होगा कि आप legalities जो हैं उस firm की जिसके लिए आप काम कर रहे हैं उसमें आप अपना योगदान देंगे As a legal advisor के रूप में जब आप काम करेंगे तो आप जिस भी firm में काम कर रहे हैं वहाँ पे अगर कोई भी legal issue होता है तो आपके जो management है या आपके जो CEO है वो आप से advice लेंगे क्योंकि जो legal advice है वो आपको अच्छे से पता होगी आपके पास उसकी qualification होगी तो आप उनको legal जो aspect है उस पे अपनी advice देंगे एक तरीके से बोल सकते हैं कि एक legal advisor के रूप में आपका जो काम होगा कि आप अपनी company को या अपने company के जो management है वो सही decisions कैसे लें और किस तरीके से legal जो rules and regulations है उनको ध्यान में रखके वो अपने company के काम कैसे करें या फिर जो decisions हैं वो कैसे करें या फिर जो भी नया जैसे वो project ला रहे हैं हर चीज में जो legal complications है या legalities है उनको देखना बहुत जरूरी होता है इसलिए जो बड़ी firm होती है वो अपनी एक legal team रखती है और उनके जितने भी legal काम होते हैं उसमें हो सकता है कि company को कोई issue कर रहा है या contracts आम देखें एक छोटे level पर देखें तो company में जितने भी employee होंगे उनके contract होते हैं company के साथ तो उन contract की जो language होगी किस तरीके से उन contract को बनाना है यह सारा काम जो होगा legal advisors या पार्ट आप जो legal team होते हैं वो देखते हैं आपकी जो firm है वो हो सकता है कि for example कोई manufacturing firm है तो वहाँ पर बहुत सारे vendors होंगे क्योंकि manufacturing firm के example में हम लोग देखें कि वहा पर raw material आएगा उसके बाद जो आप manufacture कर रहे हैं वो जाएगा आपकी factory या manufacturing unit से बन के तो जितने भी raw material जहां से आ रहे हैं जहां पर आपका जो समाने बन के जा रहे हैं वो जो भी vendors हैं या आपके suppliers हैं सबसे आपकी जो contract हैं वो बहुत सही होनी चाहिए क्योंकि जो contract की language है उ उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिससे आप अगर सही ना रखें तो उससे company को बहुत नुकसान हो जाता है इसलिए जो बड़े-बड़े organization हैं बड़े-बड़े firms हैं वो अपनी legal advisor खुद रखते हैं कि जिससे उनके जो भी legalities हैं वो उनको अच्छे से देखे उनके जो contracts बन रहे हैं वो एकड़म firm हो उनकी language जो है जो आपकी company चाहती उसके हिसाब से हो क्योंकि आपको legality की knowledge आपको होगी तो आसपेक्ट देखना as a legal advisor आपका काम होगा As a legal advisor आप बहुत सारे different जिगे काम कर सकते हैं बैंक के खुद के legal advisors होते हैं या फिर कोई अगर finance की company है वहाँ अपने legal advisor होते हैं क्योंकि बहुत बार हम लोग देखें कि जो भी companies हैं या firms हैं उनके बहुत cases भी लोग कर देते हैं या कुछ legal ऐसा काम हो जाता है या complaints आ जाती ह हैं तो उसको legal जो department होता है जो पूरी team होती है वो देती है और legal advisor के रूप में आपका काम होगा कि आप अपनी advice वहाँ पे देंगे as a legal advisor आपका काम होगा कि जो नए contracts हैं उनको बनाना और उसके साथ साथ जो पुराने contracts होंगे आपकी firm के या फिर कोई भी document आपको तयार करना है या फिर कोई complaint आई है या कोई case जो है वो court में चला गया है किसी ने complaint कर दी तो ये सारे इसके जो document हैं आप review करेंगे आप उनको बनाएंगे भी अब जब आप एक legal advisor के रूप में काम करेंगे तो आपको जो भी legal procedures है rules and regulations है वो जानना बहुत in depth बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आप एक छोटी firm में भी काम कर सकते हैं एक बहुत बड़ी firm में भी काम कर सकते हैं तो इसके लिए आपकी जो expertise है वो यह और आप खुद कितना चीजों को सीखना चाहते हैं किस तरीके से आप अपने आपको up to date रखते हैं क्योंकि हर एक field में अपने आपको up to date रखना बहुत ज़रूरी होता है As a legal advisor आप office से भी काम कर सकते हैं उसके साथ साथ बहुत बार आपको meetings भी करनी पड़ेंगी clients के साथ क्योंकि जब एक case आपके सामने अगर आता है तो आपको उस case के बारे में सारा सब कुछ knowledge होनी चाहिए तभी अगर case वो court में जाता है तो आप कैसे किसी को defend करेंगे जब त इसके लिए आपको out of the office जाके कई बार काम करना होगा जो clients है उनसे meeting करनी होगी जो information है वो client से लेनी होगी फिर आपको जो draft है वो तैयार करना होगा तो इसके लिए client meeting करना एक बहुत बड़ा part of your job बन जाएगा जब भी कोई legal case होता है या legal आपको काम करना है तो उसमें proofs ह हैं यह सारी चीजें आपको एक खटा करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि उसी के basis पे आप कोई complaint है उसके लिए आप देखते हैं कि कैसे उसको सुलचाय जाए या फिर कोई भी legality है उसको कैसे आप देखेंगे तो इसके लिए proofs को जुटाना और उन पे काम करना फिर यह किस तरीके से लीगल जो rules and regulations है जो laws बने है उसके हिसाब से आप कैसे अपने client को help कर सकते हैं ऐसे legal advisor जब आप काम करेंगे तो आपके writing skills आपके research skill बहुत अच्छे होने चाहिए और आपका एक analytical thinking जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए क्योंकि आपको यह देखना है कि आप के client की situation है उसके हिसाब से आप कैसे जो law में जो precedence है उनको कैसे use कर सकते हैं या फिर बहुत complex जो आपकी company है यह firm है अगर बहुत complex चीजों से deal कर रही है तो उनके जो contract बनाना है उनका जो legal framework बनता है पेपर वर्क होता है उसको भी बनाना आपका काम होगा तो इसके लिए आ legal language होती है उसमें clarity होना बहुत ज़रूरी होता है legal advisor के रूप में आपके जो communication skills है वो बहुत अच्छे होने चाहिए क्योंकि आप हो सकता है कि कहीं अपनी firm को आप represent भी करेंगे हो सकता है court में आप represent करें तो उसके लिए आपके communication skills होना बहुत ज़रूरी होता है आपको सारे जो procedures हैं उनकी knowledge होना बहुत ज़रूरी होता है अगर कोई dispute है उसका settlement कैसे किया जाए legalities को ध्यान में रखके उसका settlement आपको करना होगा तो इसके लिए आप जो एक part of legal team होंगे वो एक बहुत ही एहम department होता है जिसको हम बोलते हैं कि legal department है वो बहुत ही ज़रूरी होता है क्यों As a legal advisor जब आप अपना काम करेंगे तो उसमें आपकी expertise होना बहुत ज़रूरी होता है अगर आपका inclination है जो legal काम है उसमें अगर आपको अच्छा लगता है इस तरीके के काम करना और आपको interest है legal काम में या legal advisor बनने में तो आप इस job में बहुत अच्छा कर सकते हैं और इस job म आप एक छोटी form से शुरू करके बहुत बड़ी-बड़ी form में काम कर सकते हैं तो opportunity जो है वो बहुत अच्छी है इस job में अगर आपको interest है और आप में जो skill set है जो इस job के लिए required है अगर आपके पास वो है तो आप एक बहुत अच्छे legal advisor बन सकते हैं I hope इस video से आपको काफ box में लिखेगा and I'm going to see you in my next video